What's up guys, my name is Amit and आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iPhone SE 3 के बारे में एंड iPhone SE 3 जो अभी फ्लॉप हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे एंड क्या आपको iPhone SE 3 लेना चाहिए एंड कितने प्राइस पे लेना चाहिए, वो सारी बातें करने वाले हैं। तो अगर आप iPhone SE 3 लेने का सोच भी रहे हो ना, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आप कोई गलती ना करो अपने डिसीजन लेने में, क्योंकि iPhone SE का जो रिव्यू है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो आगे वीडियो में बात करते हैं। तो चलो देने की वीडियो को स्टार्ट करते हैं and let's roll the intro. तो गाइस iPhone SE 3 जो है वो फ्लॉप हो रहा है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये एक आर्टिकल बोल रहा है जो अभी रिसर्च हुई है उस हिसाब से। यहाँ पे आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे, Apple is limiting the production of its recent launched budget smartphone iPhone SE 3 2022। ठीक है, तो इसका जो आप प्रोडक्शन है ना उसको बिल्कुल आधा कर दिया गया, क्योंकि एप्पल को लगता था कि जो सेल्स वगैरह वो एक्सपेक्ट कर रही थी उतना नहीं हो रहा है, क्योंकि उतना डिमांड पब्लिक में है ही नहीं। ठीक है, क्योंकि देखो iPhone SE 3 जो है अभी आया वो पुराने ही डिज़ाइन में आया, iPhone 8 का जो डिज़ाइन था सेम टू सेम उसमें ही आया है। एंड अगर आप उसका प्राइस देखोगे ना तो प्राइस वो जो लॉन्च हुआ था वो 45,000 पे लॉन्च हुआ था एंड सेल वगैरह में वो आपको 38 तक का देखने को मिल जा रहा था। बट अगर देखा जाए ना 38,000 के प्राइस रेंज में भी ना वो फ़ोन मुझे काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस लगता है, क्योंकि देखो डिज़ाइन देखो आपको iPhone 8 वाला मिल जाता है डिज़ाइन, ठीक है। एंड जो स्क्रीन है ना वो भी AMOLED display नहीं है ना कि मतलब जो सुपर रेटिना OLED display Apple का है जो कि 12 में मिल जाता है आपको, 13 में मिल जाता है, वो भी डिस्प्ले नहीं है। तो मेन जो अपग्रेड उसमें करा गया ना वो आपको A13 का प्रोसेसर डाल दिया गया उसमें एंड जो 5G का मॉडम था वो डाल दिया गया, ठीक है। तो अब उतना बेसिकली उस चीज़ को कोई नहीं देखता, ठीक है। 5G अभी इंडिया में आया भी नहीं है प्रॉपर से, अभी एयरटेल ने 5G को लॉन्च करा है, बट 5G कहाँ पे रहेगा वो भी किसी को पता नहीं है। एंड उतना छोटा सा फ़ोन में सब समझ रहा हूँ कि A15 का प्रोसेसर आपको अच्छा पावर देगा, बट उसके लिए बैटरी भी तो चाहिए। अगर आप छोटी बैटरी दोगे एंड A15 का प्रोसेसर डाल दोगे तो वो तो बैटरी पूरा कंज्यूम कर ही जाएगा, क्योंकि प्रोसेसर तो बिल्कुल नया है, प्रोसेसर बैटरी भी कंज्यूम करेगा क्योंकि पावर ज़्यादा है। एंड अगर आप पावर कम कर दोगे तो वो भी कोई मतलब बनता नहीं है। तो इस वजह से और फ़ोन का जो फॉर्म फैक्टर है ना वो भी छोटा है एंड डिस्प्ले आज के टाइम में 15,000 के 10,000 के फ़ोन में आपको OLED display मिल जा रहा है, सैमसंग का AMOLED display मिल जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि iPhone इतने प्राइस देने के बाद भी आपको कुछ क्वालिटी दे नहीं रही है, ठीक है। मैं ये भी नहीं बोलूँगा कि जो लोग नया iPhone ले रहे हो वो लोग इसको ले नहीं सकते। देखो आप अगर iPhone लेना चाहते हो ना, iPhone SE 3 ले सकते हो। अगर आप पहला iPhone ले रहे हो तो iPhone SE 3 ले सकते हो, बट जो आपका एक्सपीरियंस है ना वो उतना अच्छा नहीं होगा जितना आपको 12 लेने पे होगा। चलो सपोज उसके टक्कर का आपको iPhone 11 मिल जाता है, iPhone 12 mini मिल जाता है, तो आप ये दोनों फ़ोन्स भी ले सकते हो। 12 मिनी में एक अच्छा डिस्प्ले है, एक दो अच्छा कैमराज है, ठीक है। एंड ओवरऑल जो डिज़ाइन है वो पूरा मॉडर्न है। बट SE 3 लेने का कोई मतलब बनता है? आप 2022 में जी रहे हो, कुछ 6-8 महीने बाद ये भी साल ख़त्म हो जाएगा। एंड अगर आप एक बार iPhone लोगे तो एक साल 1.5 साल तो चलाओगे, एंड उस टाइम तक जो पीछे में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है ना वो कितना ज़्यादा आपको मतलब खटकेगा एक तरीके से कि यार मेरे फ़ोन में सिंगल कैमरा, सबके फ़ोन में दो कैमराज है। तो अगर आप iPhone 12 mini देख रहे हो ना कि 12 मिनी मैं ले लेता हूँ, तो 12 मिनी मैं बोलूँगा कि iPhone SE 3 से ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। मेरे पास भी iPhone 12 mini ही है, जैसे कि आप देख सकते हो ब्लू कलर का, ठीक है। तो 64 GB का जो प्राइस है वो आपको 44,000 44,990 का मिल जाता है। एंड जो आपका 128 GB है वो 50,000 तक मिल जाता है, iPhone SE 3 की मैं बात कर रहा हूँ। एंड वहीं पर मैंने इस फ़ोन को कितना में ख़रीदा है पता है आपको? ये फ़ोन मैंने ख़रीदा है 35,990 में बिग बिलियन सेल में। तो सेल का वेट करो एंड जो iPhone SE 3 है ना वो प्लीज़ मत खरीदो। मैं ये बात मैंने जब iPhone 12 mini versus iPhone SE 3 का रिव्यू बनाया था, मतलब कंपैरिजन वीडियो बनाया था, तो उसमें भी मैंने ये बात बोली थी कि iPhone SE 3 खरीदने की गलती मत करना, क्योंकि अगर आप पहला फ़ोन ले रहे हो ना, कोई iPhone ले रहे हो, तो आपका जो एक्सपीरियंस है ना वो ख़राब हो जाएगा। एंड अभी सेल्स हुए नहीं, तो ये एक तरीके से एप्पल को पता चल जाएगा कि आप इंडिया में कुछ भी बेचोगे ओवर प्राइस करके तो यार हम लोग नहीं खरीदने वाले। तो यही था इस वीडियो में, ठीक है। मैं यही बताना चाहता था कि SE 3 खरीदने की गलती मत करना, क्योंकि ऑलरेडी फ्लॉप हो ही गया है ये iPhone 12 mini भी फ्लॉप था, 12 मिनी भी ऐसा नहीं सक्सेस किया था, 12 मिनी भी बहुत ज़्यादा कम बिका था, बट 12 मिनी ना iPhone SE 3 से वैल्यूएबल प्रोडक्ट है। अगर आप iPhone SE 3 के प्राइस को देखोगे तो मैं बोलूँगा बैटरी लाइफ भी iPhone SE 3 से ज़्यादा ही है iPhone 12 mini की, ये मैं बता सकता हूँ क्योंकि मैं डेली यूज़ करता हूँ, ये मेरा प्राइमरी फ़ोन है। जैसे कि आप देख सकते हो मैं रेगुलर इस पर बहुत सारे वीडियोज़ लाया हूँ एंड मैं इसे अराउंड 7-8 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं बता सकता हूँ कि दोनों के बैटरी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा, मतलब इससे कम ही है बैटरी लाइफ SE 3 का, एंड उतना पैसा दे के आप निराश ही हो जाओगे। तो गलती मत करना। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना एंड Subscribe कर देना हमारे चैनल को, ताकि हम जल्दी से 10K पहुंच पाएँ। तो सपोर्ट करो ऐसे ही एंड thank you for आपका इतना सारा प्यार। 5K हम पहुंच चुके हैं एंड ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ते रहेंगे। तो अगर आपको कोई कमेंट है, वीडियो रिक्वेस्ट है, तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कर सकते हो, कमेंट बॉक्स आप ही का है। एंड मैं मिलता हूँ आपके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस।